तो अगर अभी तक आपने हमारा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए. IAS या दूसरे प्रतियोगी परिक्षाओं के इंटर्व्यू में केंडिडेट से अकसर ऐसे सवाल पूछे जाते हैं जिनका जवाब देना कई बार उनके लिए आसान नहीं होता है. कुछ सवाल सिर्फ कॉमन सेंस चेक करने के लिए पूछे जाते हैं लेकिन ज्यादातर केंडिडेट इन कॉमन सेंस के सवालों में भी गहराई से सोचने लगते हैं और इनका जवाब नहीं दे पाते हैं. ऐसे ही कुछ सवाल नीचे दिये जा रहे हैं जिनके जवाब आप देने की कोशिश कर सकते हैं. आप इन सवालों के जवाब हमें कमेंट करके बता सकते हैं. सवाल, भारत मंगलियान और चंद्रयान पर इतना खर्च क्यों करता है? जवाब, इससे हमें स्पेस सोसाइटी का बेनिफित मिलता है. एक किसान को घर बैठे मौसम, फसल और बीजों के बारे में जानकारी मिलती है. सवाल, हमारे पास तीन से भै उसे दो माँ और दो बेटियों में कैसे बाटेंगे? जवाब, भाई साहब, किस सोच में पढ़ गए? सभी की एक ही माँ होती है. सौतेली मा को छोड़ कर और उसकी बेटियां एक से जादा हो सकती है. इसलिए एक मा को देंगे और बाकी दो सैबो को एक-एक दोनों बेटियों में बांग देंगे. सवाल, वो कौन सा काम है जो आदमी अपनी पूरी जिंदगी में एक बार करता है, पर वही काम औरत रोज करती है. उ जवाब, क्योंकि इससे रोड दुरखटना में कमी होगी. सवाल, आसमान से गिरने वाली बूंद की स्पीद क्या होती है? जवाब, आसमान से गिरने वाली बूंद की स्पीद 32 फिट पर सेकंड होती है. दोस्तों अगर हमारी ये वीडियो पसंद आई हो तो लाइक अपने दोस्तों के पास शेयर करें. और ऐसी ही एज्यूकेशन से रिलेटिड वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए.